सबको नमश्कार एक मई से यानि कि कल से अठारा तारिक अठारा से चवालिस साल की उम्र के लोगों का भी वैक्सिनेशन शुरू होना है 45 साल से उपर की उम्र के लोगों का तो वैक्सिनेशन चली रहा है अब कल से अठारा से चवालिस साल के लोगों की उम्र के लोगों का भी वैक्सिनेशन शुरू होना है इसका बड़ा बहुत अच्छा रेस्पॉंस बहुत सारे लोगों ने रेजिस्टर किया है देश भर में अभी तक वैक्सिन हमारे पास पहुँची नहीं है हम लगातार कंपनी के टच में हैं हमें उम्मीद है कि कल या परसों तक वैक्सिन आ जाएगी उन्होंने भरोसा दिलाया है कोवी शील्ड वैक्सिन पहले कोवी शील्ड वैक्सिन आ रही है कलिया परसों तीन लाख कॉंटिटी आ रही है उसके बाद और आती रहेगी तो सबसे पहले तो मेरी आप सब लोगों से निवेदन है कि अभी कल आप सेंटरों पे लाइन में मत लगिएगा कभी उसकी वज़े से कानून विवस्था ना गड़ बड़ा जाए कहीं ऐसा ना हो कि सोशल डिस्टेंसिंग खराब हो जाए, भीड लग जाए अभी वो सब मत करिएगा, एक या दो दिन में जैसे ही वो वेक्षिन आ जाती है हम आपको अच्छे से एनाॉंस करेंगे, मीडिया में एनाॉंस करेंगे, आपको बता देंगे, आपको पता चल जाएगा उसके बाद जिस जिस का registration होता जाएगा जिस जिस की appointment होगी वो वो लोग आईएगा जल्दबाजी मत कीजिएगा सबको लगाएंगे वैक्सिन उसकी पूरी तयारी की हुई है सबको वैक्सिन लगाएंगे लेकिन आपका सहयोग चाहिए ये ना हो कि कल से आप लाइनों में ल चल्दी आएगी दोनों किम्पनियां 2 वैक्सिन हैं अपने पास ऐक smartphones और दोनों क्म्पनियों को हमने 67,000,000-78 सब्सपड़ा दोज़ देने के लिए हमने उनको निवेधन किया है और उनसे कहा है कि ये 66,66,000 वैक्सिन अगले 3 महीनों के अंदर दोनों कम्पनियां हमें उकल उसके लिए जो भी पेमेंट होगी वो दिली सरकार करने के लिए तैयार है दिली के लोगों को वैक्सिन फ्री में दी जाएगी और उनसे दोनों कमपनियों से हमने शेडूल मांगाए कि वो अगले तीन महीने के अंदर कब-कब सप्लाई कर सकती है हमारा हमारी पूरी कोशिश है हमारे पूरे प्रयास है कि अगले तीन महीने के अंदर दिली के सब लोगों को हम टीका लगा दें सभी लोगों को वैक्सिनेट कर दें तीन महीने का हमने टार्गेट लिया है कोशिश करेंगे पूरी कोशिश करेंगे इसकी पूरी प्लानिंग भी हम लोगों ने कर लिये जो भी इसके लिए infrastructure चाहिए वो सारा infrastructure भी हम लोगों ने तयार कर लिया है अब इस पर depend करेगा कि जो दोनों companyya हैं वो कितनी जल्दी हम लोगों को vaccine बना के देती हैं अगर उन्होंने समय पे sufficient मात्रा में हमें उपलब्द कराई vaccine तो हम कोशिश करके तीन महीने में दिल्ली के लोगों को सबको vaccine लगा देंगे और हमने देखा है कि किस तरह से जिनको vaccine लग जाती है वो काफी सुरक्षित हो जाते हैं ऐसा तो नहीं कि उनको दुबारा corona नहीं होता लेकिन अगर corona होता है तो वो जानलेवा नहीं होता वो serious नहीं बनता तो वो एक तरह से सुरक्षा कवच का काम करती है ये vaccine तो एक तो आप सब लोगों से अनुरोध है कि आप vaccine जरूर लगवाएं और इसमें कोई ये बिल्कुल safe है vaccine कोई किसी तरह का खतरा नहीं है vaccine जरूर लगवाएं अपने आसपास के रिष्टेदारों को दोस्तों को सब लोगों को vaccine लगाने को कहें और दूसरा आप सब लोगों का सहयोग चाहिए अगर सभी दिल्ली के दिल्ली वासी सहयोग करेंगे तब हम इसको मिलके अगले तीन महीने के अंदर पूरा कर पाएंगे बहुत बड़ी exercise है इतनी बड़ी exercise को तीन महीने में कर पाना एक बहुत बड़ी चुनौती है लेकिन सब मिलके करेंगे तो जरूर ये पूरा होगा बस आपसे यही निवेदन है कि अगले कुछ दिनों के अंदर भीड मत लगाईएगा इन सेंटरों में सब को लगाएंगे हर व्यक्ति को लगाएंगे और केंदर सरकार दिल्ली सरकार मिलके ये पूरा कारिकरम कर रही है हम सब मिलके करेंगे तो इसमें हम सब लोगों को जरूर सफलता मिलेगी